Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक सामान्य पर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पेन किलर टेबलेट के बारे में जानेंगे। यह टेबलेट दो अलग अलग दवाओं का कॉम्पोजिशन है। वह दवाइयां हैं nefopam hydrochloride तथा पैरासीटामोल। इसी की पूरी डिटेल हम जानेंगे कि ये दोनों दवाइयां क्या है, साथ ही यह टेबलेट है जो दूसरी अदर पेन किलर टेबलेट है उनसे भिन्न कैसे, अलग कैसे, और भी इसे जुड़ी हुई कोई महत्वपूर्ण बातें। इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूले। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। वीडियो में सबसे पहले हम जान लेते हैं इस टेबलेट में ये दोनों ही दवाइयाँ क्या है। तो इस टेबलेट में जो nefopam है ये एक नॉन ओपियोइड एनाल्जेसिक दवा है जो दर्द को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। यह दवा हमारे मस्तिष्क में जो पेन का मैसेज जाता है उसको रोक देती है, जिस कारण से पेन का हमें पता नहीं चलता और दर्द निवारक रूप में कार्य करती है। और जो दूसरी दवा है पैरासीटामोल, इसको आप सभी भली भांति परिचित है। ये N S A I D class की एक दवा है जिसे हम non steroidal anti inflammatory drug कहते हैं। यह एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक तथा लो अमाउंट में देने पर एंटी इंफ्लामेटरी के रूप में कार्य करती है। जब इस पैरासीटामोल को nefopam के साथ कंबाइन में दिया जाता है तो इस समय ये सूजन को कम करने तथा दर्द को कम करने का कार्य करती है। अगर यहाँ पे हम जानें ये दोनों ही दवाइयाँ इस टेबलेट में कितनी स्ट्रेंथ में मिलेगी है, तो nefopam 30 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में तथा पैरासीटामोल 325 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में जो लो डोज में मिलाई जाती है। और जब भी इसको आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो ये अपने कुछ ब्रांड नेम से मिलेगी, उसको हम यहाँ पे जान लेते हैं। एक दो पॉपुलर ब्रांड है जिसमें nefodol tablet तथा नेफोसेन टेबलेट, यह दो प्रमुख है। और इसके अलावा भी कोई दूसरी ब्रांड भी आपको मिल सकती है। यदि इनके अलावा कोई दूसरी ब्रांड आप जानते हो तो कमेंट बॉक्स जरूर कमेंट करें, जिससे कि इसके सब्स्टिट्यूट आपको पता चल सके क्या क्या अलग नाम से आप इसको खरीद सकते हैं। जो भी ब्रांड आपको मिले, अगर इसका कॉम्पोजिशन nefopam तथा पैरासीटामोल है, किसी को भी आप खरीद सकते हैं। अगर इसकी आप प्राइस की बात करें तो थोड़ी महंगी टेबलेट अदर जो पेन किलर है उससे ये प्रति टेबलेट आपको दस रुपये से लगाकर बारह रुपये की एमआरपी मिल जाती है। हो सकता है कोई ब्रांड इससे महंगी बनाती हो, लेकिन जो एवरेज प्राइस है वो यही है। अब वीडियो में आगे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसे यह टेबलेट एक नॉन ओपियोइड एनाल्जेसिक nefopam तथा N S A I D class की जो दवा पैरासीटामोल इसका कॉम्पोजिशन है, इसलिए इसका प्रयोग सीवियर टू क्रोनिक पेन को ठीक करने के लिए लिया जाता है। यहाँ पे जो नॉन ओपियोइड एनाल्जेसिक है इसको अगर ओपियोइड एनाल्जेसिक से कंपेयर करें, ओपियोइड एनाल्जेसिक वे दवाइयाँ हैं जैसे ट्रामाडोल, टेपेंटाडोल तथा मॉर्फिन। यह दवा दर्द को ठीक करने के लिए बहुत ही बेहतरीन असर बताती है, लेकिन nefopam नॉन ओपियोइड होकर भी इनके इक्विवेलेंट असर करती है। लेकिन फायदा यह है कि जब आप ट्रोमा, ट्रामाडोल, टेपेंटाडोल देते हैं तो व्यक्ति को लंबे समय तक लेने पर आदत हो जाती है, जिस कारण से उसे समस्या का सामना करना पड़ता है। लेकिन nefopam जो नॉन ओपियोइड एनाल्जेसिक है इसको लेने से किसी प्रकार का हैबिट फॉर्मिंग नहीं होती।
इसी कारण से यह दवा ओपियोइड एनाल्जेसिक से सेफर मानी गई है। अगर इसके यूज़ को जाने तो जैसा हमने जाना था कि सीवियर टू जो क्रोनिक पेन है उनको ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। कुछ दर्द जैसे किसी को अगर ऑपरेशन हुआ हो तो पोस्ट ऑपरेटिव जो पेन है, जो ऑपरेशन के बाद का दर्द है, उसको ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई ट्रोमा इंजरी हो गई, मतलब किसी का एक्सीडेंट हो गया, उस एक्सीडेंट में हड्डी क्रैक हो गई हो, किसी प्रकार की बड़ी इंजरी हो गई हो, उसमें जो दर्द हो रहा है उसको ठीक करने के लिए दिया जा रहा है। इसके अलावा मांसपेशियों में कोई दर्द हो रहा हो तो उसे ठीक करने के लिए इसके दिया जा सकता है। हड्डी तथा हड्डी जोड़ से जुड़ा हुआ दर्द है उसको ठीक करने के लिए प्रयोग ली जाती है। डेंटल पेन, जो दांत का दर्द है, बहुत भयंकर दर्द होता है, तो इसको ठीक करने के लिए भी इसे दिया जा सकता है। किसी को कान में दर्द हो रहा है, ईयर एक हो रहा है, तब भी इसे दिया जा सकता है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो किसी भी प्रकार के दर्द को जो सीवियर तथा क्रोनिक है, एक्यूट है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, उस समय दूसरी पेन किलर अच्छा असर नहीं दे रही है, तो इस टेबलेट को प्रयोग लेके अच्छा फायदा दिया जा सकता है। तो इस तरह से इसका दर्द निवारक रूप में प्रयोग लिया जाता है। अगर यहाँ पे हम जान लें इसके क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं, तो जो कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें तो व्यक्ति को नोजिया रहेगा, ब्लर विजन हो सकता है, नर्वसनेस व्यक्ति को लगेगा, साथ ही ड्राई माउथ की समस्या हो सकती है, तो मोस्ट कॉमन है। इसके अलावा थोड़े कम दिखाई देने वाले जो साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को उल्टी होना, इंसोम्निया, नींद नहीं आना या ड्राउजीनेस रहना और सिर चकराना, इसके अलावा सिर दर्द हो सकता है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है, पेट में मरोड़ आ सकते हैं, व्यक्ति का जो यूरिन का कलर है वह चेंज हो सकता है, यूरिन आउटपुट में उसको समस्या हो सकती है। इस तरह की समस्याएं को साइड इफेक्ट रूप में देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि इसकी जगह कोई दूसरी टेबलेट आपको दी जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोज होती है, कितनी मात्रा में दी जानी चाहिए। तो यहाँ पर हम इसकी डोज जो है एडल्ट तथा ओल्ड एज पेशेंट के लिए जान लेते हैं कितनी दी जाती है। तो एडल्ट में इसकी एक टेबलेट सुबह तथा शाम दिन में दो बार दी जाएगी और अगर ज़्यादा आवश्यकता है, दर्द ज़्यादा है तो दिन में तीन बार तक भी दी जा सकती है। इसे हमेशा खाने के बाद लेना चाहिए, जिससे कि गैस्ट्रिक इरिटेशन को अवॉइड किया जा सके और ज़्यादा पानी इसके साथ पीना चाहिए। इस टेबलेट को सामान्यतः जब दर्द हो एसओएस में when needed के रूप में लिया जाता है और अगर दर्द ज़्यादा है, ठीक नहीं हो रहा है तो तीन दिन से ज़्यादा पाँच दिन, कभी कभी सात दिन भी दिया जाता है। और कोई पेशेंट है जिसकी उम्र बारह साल से कम है, मतलब बारह साल से कम उम्र का बच्चा, कोई प्रेग्नेंट वुमन तथा ब्रेस्ट फीडिंग मदर, इनमें यह टेबलेट नहीं दी जाती। अभी तक क्लियर एविडेंस नहीं है कि सेफ है या नहीं है, इसलिए ज़्यादातर नहीं दी जाती। और अगर कोई सेफर अल्टरनेटिव नहीं है तो हो सकता है डॉक्टर भी इसको एडवाइस करे। और जब यह टेबलेट आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर रहे हो तो यदि आपको पहले से कोई पेन किलर टेबलेट चल रही हो या आपको एम ए ओ इनहिबिटर जैसे आइसोकार्बोक्साजाइड, फिनालाजिन इस तरह की दवाइयाँ चल रही हो तो या किसी भी प्रकार की दवा चल रही हो तो अपने डॉक्टर को एक बार से ज़रूर से बताएं, क्योंकि यह दवा कुछ दवाओं के साथ इंटरेक्ट करती है, उसके असर को कम या ज़्यादा कर देती है। इसलिए ये बताएंगे तो आपको प्रॉपर डिजायरेबल इफेक्ट मिलेगा और इस तरह से बताकर आप उस दवा का अच्छा फ़ायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों एक कंप्लीट जानकारी थी nefopam तथा पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन की जो टेबलेट है इसके बारे में, जिसकी पॉपुलर ब्रांड है nefodol tablet. उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छी जानकारी मिलने के साथ एक नई दवा आपकी नॉलेज की लिस्ट में ऐड हुई होगी। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।